प्यारे दोस्तों मैं डाक्टर विनोथ पिछले 15 सालों से नेट्रोपेथी से डिफरेंट डिसीर्स का इलाज करता हूं तो आज हम आपको बताएंगे कैसे आप अपने डिस्कोपेथी, बैक पेन, लोग स्पाइन पेन को ठीक कर सकते हो देखो शरी में कोई भी पेन हो जाता है, तो वो हमारी ही कुछ मिस्टेक्स हैं यह नहीं होता कि आप रात को सोईए और सुबा आप पेन हो गया इसके पीछे बहुत सारे reasons हो सकते हैं आपकी eating habits हो सकती है आपकी exercise habits हो सकती है या बहुत सारी mistakes हो सकती है या सबसे important जो आज के time में है वो है stress, tension लेना तो ये जो चीजे हैं इनकी वज़ा से आपके जो back में pain हो गया आपके low spine pain हो गया आपको डिक्स को पैथी हो गई है आप नीचे सोते हो और उठ नहीं सकते हैं बिना किसी sports से या आप जब भी चलते हो नीचे जुटते हो सैड में हाथ इस तरफ करते हो तो आपको pain महसूस होता है तो इस तरह के symptoms अगर आपको दिखते हैं तो आपको natural way से इसका इलाज करना चाहिए इस्टेड कोई pain के लग गोली खानी के बजाए है तो best मैं आपको बताऊँगा कि इसका treatment कैसे हो सकता है focus होना logic instead fake अब आपको 30 days के लिए यह चीज follow करनी होगी है अपना जो focus है वो आपने logic के इसका क्या solution है उसके क्या reason है मैं इसे follow करूँ तो इसका क्या benefit होगा उसके उपर रखना है ना के आपने fake trust के उपर यही fake trust था आप मिशन सोचते हो planning बनाते हो future की यह करना है वो करना है past की attention लेने रग जाते हो क्योंकि past तो खत्म हो गया अगर आप जो दूद नाली में गिर गया उसकी attention हो गया तो आपके जो muscles है weak होना start हो जाएंगी क्योंकि जितने भी energy या strength मिलने वाली energy है वो तो वही वही consume हो गई और in future की आप planning समना होगे सबसे पहले logic की यह एक है कि आपको present में जीना है जितना आप present में जीओगे आज के दिन मैं अपने जिन्दगी जो जीता हूँ आज के दिन जीता हूँ full smile, full happiness तो उससे क्या होगा आपके जो body के pain होगे ना खतम होते जाएंगे करी सालों से आपने एक trust बना लिया है नए जी मुझे तो back pain होता है जितनी बार आप कहते हो मुझे back pain हो रहा है focus गया ना महा तो वही focus आप जो यह treatment है यह बता दो इसका logic समझने में लगा यह क्योंकि वो जो focus था मैं पांच सालों से pain से aggressive हूं या दुखी हूं तो जितने में energy इस fake trust में पकी हो जाती है जितना trust पका होगा उतना ही बीमारी के साथ आपका relationship पका हो जाएगा क्योंकि trust का काम होता है relationship बनाना means अगर आप बजागार में जाते हो कोई रखती अच्छा बोलता है उसके बातों में confidence है आप उसके उपर विश्वास करते हो relationship बनाते हो ऐसे ही बीमारी जो है जो आपको pain महसूस हो रहा है क्योंकि वो weak है आपके muscles weak है आपके अंदर कमजोरी है आपका जो digestion system वो ठीक ने liver ठीक ने kidney ठीक ने सारा system खराब है उसके वज़ा से आपके bones weak हो गई है तो आपने उसके साथ trust बना लिया दिमाग में trust हाँ मुझे pain है जब trust बन जाएगा तो relationship बन जाएगा जितने भी बिमारी है उसके ketano है जो उसके समस्याइं वो increase होती जाएगी आपके weakness increase होती जाएगी क्योंकर trust हो गया उसके साथ विश्वास हो गया इससे fake विश्वास को अब आपने हटा देना है आपने doubt पैदा करेना है नहीं मैं तो ठीक हो सकती हूँ मैं तो ठीक हूँ मुझे कहाँ pain है यह शब्द आप जब कहोगे जब किसी में doubt आजाएगे तो relationship बनता नहीं है तो जब आप यह बात कहोगे तो आपका relationship जो उस disease के साथ है उस pain के साथ है वो तूट जाएगा तब आपने एक सच्चा trust मनाना है इस treatment के साथ तो उसमें जो first बात करनी है make a habit of 20 km per day logic है इसका जितना आप पैदर चलोगे आपके whole body के जो muscles हैं वो मजबूत हो जाएगे क्योंकि शुद oxygen अंदर जाती है जितनी शुद oxygen अंदर जाएगी उतना ही muscles को शक्ती मिलेगी क्योंकि blood की supply वहाँ जाएगी आप बैठे होगे pure blood की supply back bone में आपके नहीं जाएगी तो क्या है कि आपको pain महसूस होगा ओके कुई blood की supply नहीं है जो हड़ियां बनती हैं कहां से बनती हैं बलड से बनती है बलड pure कैसे होगा शुद होगे season जाएगी जब तो आप 20 km एक दन में चलिए 0-20 फार्मला 10 km सुभा चलिए 10 km शाम को चलिए चलते रहिए चलते रहिए चलते रहिए देखो कैसे नया नया खून बनता है नया नया खून बनेगा तो back pain खतम हो जाएगा आपके disco pathy और नीचे से उपर भाग के उठोगे ओके तो low pain, spine pain बिल्कुल नहीं रहेगा आपने एक अच्छा विश्वास ठीक हो जाऊंगा तो यह logic के साथ है इस logic के उपर आपने trust करना है यह जो fake trust था मैं ठीक नहीं हो सकती मुझे तो तकलीफ है मैं तो चल नहीं सकती मैं तो चल नहीं सकता कौन कहता है लाते चलने के लिए होती है चलाइए आपने चलते जाना है चलते जाना है खातना है पीना है सुबा 10 किलमेटर शाम को 10 किलमेटर 20 किलमेटर आपने डेली चलना है स्टाटिंग 0 5 किलमेटर 10 6 किलमेटर 7 किलमेटर चलिए अपने गोल के उपर फोकस कीजिए क्योंकि गोल आपको logic बता रहा है reasons बता रहा है क्यों मैं 20 किलमेटर पहले चलो चुकि जो पेन है वो खत्म हो जाएगा इस fake trust के उपर आपने विश्वास नहीं करना क्योंकि अगर विश्वास रहोगे relationship आपका disease के साथ हमेशा बना रहेगा मैं चाहता हूँ आपका यह fake trust खतम हो जाए logic आपके दिमाग में रहे yes doctor sir यह कहते है कि सुवा 10 किलमेटर शाम को 10 किलमेटर चलने से मसल मजबूत होंगी fresh oxygen मेलेगा blood का supply अच्छा रहेगा और मैं सिहत मंद हो जाओंगी या हो जाओंगा self help exercises बहुत साइब exercise है stretch की exercise है उससे कहा है कि body flexible होती है जितनी body flexible होगी pain रहेगा नहीं देख सिंपल सी है तीन exercise है knees touch chest exercise ठीक तो मैं यह एक देता हूँ यह देखो यह है आपके knees अगर knees में pain है यह भी ठीक होगा और अगर आपके back pain है यह भी ठीक होगा यह आपने ही यहां तक लेके जाना है ओके और यह देखो यह two three four five six seven eight nine और eight ten आप भी दस्त कर सकते हूँ उससे क्या होगा यह side आपके कमर में दर देता है वो ठीक हो जाएगा आपके यह सभी muscles मजबूत हो जाएगी हड़े को मजबूती से capture करेंगी उसमें पीन रहेगा नहीं आपको ना back pain रहेगा ना discopathy रहेगी ना low spine पीन रहेगा logic है ना ऐसे ही second flow walking exercise देखो आप चलते हो ना अब आपने flow walking exercise करनी है देखो यह लाट मैंने ऐसे की है ओके यह हाथ यह वाली लाट और यह वाला हाथ यहाँ किया यह ऐसे किया यह ऐसे किया यह ऐसे किया इसको कहते है फ्लो वाकिंग यह लाट जब उपर जाती है ओके तो इसको मजबूत करती है इसके साथ इसको मजबूत करती है strength ज़्यादा आप में आ जाती है आपको मजबूती का महसूस होना start हो जाता है तो फ्लो वाकिंग किजिए यह और यह लाट यह आपकी जो यह मसल है इसको मजबूती देगी और साथ में इस मसल को मजबूती मिलेगी लाट उपर खीचने से तो आप में यह मजबूती आ रही है ओके तो फिर ट्रेस्ट को खितम कीजिए बेटर स्लिप टाइम लोग रात के एक एक बज़े तक जाती है पिमारी हैं तो होंगी रात को आठ बज़े सो जाई है सुबा चार बज़े उठिये एक अच्छी हैबिट आपने बनानी है बेटर स्लीप टाइम टैबल तीस दिनों तक रात को सो जाना है स्टोप दा वर्क मुझे पेन हो रहा है मुझे डिस्कोप रती हो रही है मुझे लोग स्पाइन हो रहा है मेरी जो जिन्दगी है वो दुखी है सुखी कैसी होगी दुखी है तो वो तो आपका फेक ट्रस्ट है वो तो जिन्दगी में कभी दुखी होता दुख तो होता ही नहीं, वो तो negative emotions जिन्दकी में होते नहीं, यह तो आपने पाल रखी हैं, तो आपने सिर्फ करना है, relax मिलेगी बोड़ी को, 8 घंटे, तो सुबा के टैप fresh air होती है, वो आपको मिलेगी, इसके साथ आपने पाल रखी हैं, प्रस्ट प्रस्ट तो है, बहुत टेस्टरी है, बहुत अच्छा लगता है, मुझे ठंडा पानी अच्छा लगता है, यह आपका फील ट्रस्ट है, इसके साथ आपने relationship पर cancel कर देना है, लोजिक यह है, यह है जितने भी चीज़ेशन के लिए नुकसान दे है, अगर डेशेशन सिस्टम खराब हो गया, तो liver खराब, खून नहीं बनेगा, खून की supply नहीं होगी, खून की supply नहीं होगी, तो bones जिसके दम पे मजबूत रहती है वो उसको नहीं मिलेगा, तो हड़ियां कमजब जाएंगी, pain तो होना ही है, okay, count your bones instead of pains, आप हमेशे pain महसूस करते हैं, आज मुझे इधर दर्द है, back के इधर दर्द है, फिर कहते हो back के इधर दर्द है, फिर कहते हो back के इधर दर्द है, मैं नहीं उठ सकती, उठ सकती, मैं अपनी pains की counting, वर्दानों की counting भी कर सकती हो ना, कितने साई वर्दान है, यह दो को कितना मजबूत हाथ है, इससे मैं इसमें कभी pain नहीं हुआ, यह मैं उठा सकती हूँ, यह मैं उठा सकती हूँ, कितने इतने है, प्रमार्मत, यह लाक लाक शुगर है इतना बरदान दिया हुआ है, यह तो को, गमा सकती हूँ मुझे चलने का बरदान है मैं आगे पीछे चल सकती हूँ यह चल सकता हूँ तो कांटिंग कीजिए, दिन रात सोचते हैं ये तीस दिनों तक आपने अपने वर्दानों की काउंटिंग अनिय बूम्स इतने वर्दान हैं, इतने सेकंड ना मिले कि आप अपने पेंड को याद कर सको, पेंड आपको दुखी तब करेगा, सफर तब करेगा जब उसको याद करोगे, वरना उसकी एक्जिस्टेंस तो है ही नहीं दुनिया में, हर सेकंड याद करो, मुझे याद है कि उस परमात्मा ने मुझे लाखों बार कहीं कहीं एक्सिडेंट में बचाया, तो यह मुझे वर्दान है, मैं बोल सकता हूँ, अच्छी तरह से बोल सकता हूँ, आपको समझा सकता हूँ, यह वर्दान है, है र जो चीज आप बोलोगे, जो चीज आप याद करोगे, जो चीज आप काउंट करोगे, बच्चे होते हैं, बच्चे, उसको गिंती नहीं आते हैं, बच्चों कहते हैं, गिंती स्टार्ट करो, बोलो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, आट, नो, दस, क्या नहीं बहुत अच्छा है मुझे लैट्स की स्प्लाइ मिल रही है मुझे कैमरी की स्प्लाइ मिल रही है मुझे बहुत साइब स्पोर्ट्स मिल रही है तो यह वरदानों को आप आपको काउंट करो यह जो वीडियो बना रहा हूं आपके लिए बना रहा हूं यह आपका वर्दान है और यूटूब में लिखो नेच्रोपेथि ट्रीट्मेंट ओफ डिस्कोपेथि बैक पेन लोव स्पाइन पेन आपको यह वीडियो मिल जाएगा इसको काउंट नहीं कर सकते हैं इसकी गिंती नहीं कर सकते हैं इतने लोग यूटूब में इसी पर वीडियो बनाते हैं आपकी स्पोर्ट कहने के लिए वो एक्सरसाइज बता रही हैं बट आपका तो ध्यान पेन स्टी काउंटिंग में है कैसे पेन ठीक होगा पेन नहीं ठीक होगा उसकी काउंटिंग से बूंस की काउंटिंग से पेन ठीक होगा ओके तो आज से तीस एक सेकंड भी ऐसा नहीं होना चाहिए जब आप पीन को याद करो , पूंस को याद करना है आपनी, जितने भी वर्दान है, इतने वर्दान है सभी को याद करो, डेली पांच की लिष्ट इंक्रीज होनी चाहिए उस वर्दानों में जैसे मुझे पास में से ही दोद की स्प्लाई मिल जाती है फूड मिल जाता है सब्जी मंडी पास है यह वर्दान है मेरा तो ऐसे ही आप अपने वर्दान को काउंट कर सकते हो यहाँ इस सीटी में बहुत सारे लोग अच्छे हैं मुझे से बहुत प्यार से बातें करते हैं तो यह वर्दान है बून है बस इसी काउंटिंग में लगे हो आपको बहुत अनंद मिलेगा क्योंकि वो सेकंड ही नहीं रहेगा जब आप पीन को याद करोगे जस्ट कोशिश कीजिए तो इन्हीं शब्दों के साथ मुझे मीदा है कि 30 दिनों में आपका हात्रां का बैक पेन डिस्कोप है थी लो स्पाइन पेन खतम हो जाएगा अगर आपको कोई डाउट है या आप परसनल ट्रीटमेंट लिना चाहते हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हो तो मेरा नंबर है 9500 चोंती नोसो पच्ची 9356234925 एक बार फिर बोल देता हूं 9500 चोंती नोसो पच्ची 9356234925 ओके थेंक यू थेंक यू वेरी मच्च झाल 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 झाल